हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल को दबा दो। टेलीग्राम, ट्विटर सब जगह फॉलो कर लो। आज बात करेंगे goenka diamond share के बारे में, penny stock under rupees five. जी हाँ दोस्तों, याद होना चाहिए ये स्टॉक हमें अभी 48% के आसपास रिटर्न दे रहा है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन लोग मुझसे पूछते हैं, तो उनका रिप्लाई देना चाहता हूँ इस वीडियो के माध्यम से। कुछ भी पसंद आएगा शेयर कर देना फेसबुक में, ट्विटर में, टेलीग्राम में। इतनी अच्छी रिटर्न आपको मिलती है। और ये जो goenka share था, goenka diamond share, ये बेस्ट पेनी स्टॉक या best stock for Feb month के लिए था। और फेब मंथ में ही स्टॉक ने हमें फोर्टी एटी परसेंट रिटर्न दे चुका है। फ्यूचर में और ये दे सकता है, ठीक है, देगा या नहीं देगा उसके लिए वीडियो को अंत तक देख लो, आंसर मिल जाएगा आपके, सबके सब क्वेश्चन आपके मिल जाएंगे कि आप जो भी मन में आपके विचार है, ठीक है, सबके आंसर अभी के अभी अभी आपको मिल जाएंगे। तो पहला क्वेश्चन होता है कि क्या fresh buy karlu, दूसरा क्वेश्चन है मैंने hold किया क्या करूं, target क्या दस रुपये आएंगे, इसका भी एक क्वेश्चन आता है। तो देख लेते हैं सबके आंसर इस वीडियो के माध्यम से। सबसे पहले क्वेश्चन आता है क्या हमने आपको स्टॉक रिकमेंड किया था। वैसे देखो, जो रिकमेंडेशन मैं देता हूँ वो सिर्फ एजुकेशन पर्पस होता है, और मुझे पता है बहुत सारे लोग मेरे ख्याल से बाय भी कर लेते हैं। तो भाई अगर आप बाय करते हो तो सोच समझ के बाय करना, ठीक है, क्योंकि penny stocks में रिस्क इन्वॉल्व होता है, पेनी स्टॉक या हर चीज़ में रिस्क इन्वॉल्व होता है। तो देख सकते हो ये रहा जो हमने आपको दो हफ्ते पहले अपडेट दिया था, एक रुपये का पेनी स्टॉक उस समय एक रुपये बीस पैसे के आसपास ट्रेड कर रहा था, बीस पैसे पच्चीस पैसे के आसपास, क्योंकि ये स्टॉक nse और bse दोनों में लिस्टेड है, तो दोनों में पाँच दस पैसे का फ़र्क रहता है ऊपर नीचे, ठीक है। तो ये हो गया प्रूफ की बात की, हाँ ये हो गया प्रूफ की बात कि हमने आपको दिया था। अब आ, आगे लेके चलता हूँ आपको। ये दूसरा प्रूफ कि क्या स्टॉक सच में तैंतीस रुपये से गिर के पंद्रह पैसे गया है। जी हाँ दोस्तों, देख सकते हो इस स्टॉक ने तैंतीस रुपये का high लगाया है और स्टॉक ने पंद्रह पैसे का लो भी लगाया है यहाँ कहीं, अभी आपको दिखाऊंगा इस आगे, तो बने रह सकते हो, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं goenka diamond share के चार्ट के बारे में। इसका चार्ट एनालिसिस क्या कह रहा है, और इसी वजह से स्टॉक मैंने आपको दिया था सिर्फ चार्ट को देख के। तो आपको याद होना चाहिए, पुराना वीडियो आप चाहो तो देख सकते हो, ऊपर आई बटन में मिल जाएगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कुछ ना कुछ सीखने को मिल सकता है, तो वीडियो देख लेना अगर देख रहा हूँ जिसको। मैंने बहुत क्लियर कहा था ये पूरा एक u pattern बना रहा है कि डेफिनेटली यहाँ तक जाएगा, ठीक है। मतलब कहाँ तक जाएगा, ये जो नंबर आपको दिख रहा होगा ये नंबर कितना है, दो रुपये पाँच पैसे के आसपास, ठीक है। तो मतलब यहाँ पर आपको एक बार प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, इस बात को ध्यान रख लेना, ठीक है। तो दो रुपये के आसपास डेफिनेटली आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। अब क्वेश्चन आता है कि मैं क्या स्टॉक को फ्रेश एंट्री कर लूँ। सबसे पहले मैं बोलूँगा बिल्कुल मत करना। क्यों? क्योंकि देखो भाई स्टॉक ऑलरेडी फिफ्टी परसेंट अप है हमारे प्राइस से, तो मैं नहीं चाहता कि आप ऊपर के लेवल से फंस जाओ। बहुत सारे लोग यही गलती करते हैं और उसी वजह से मार्केट में लॉस का सामना उन्हें करना पड़ता है। अब मुझे लगता है इस स्टॉक पे आपके पंटर लोग और आपके जो पंटर लोग होते हैं, ऑपरेटर लोग, वो एंट्री कर चुके हैं। क्यों कर चुके हैं आपको पता होना चाहिए। स्टॉक लगातार लॉस मेकिंग कंपनी है, ठीक है, लॉस देने में लगी है। और अभी 13 फरवरी के आसपास इसके रिजल्ट भी आउट हुए थे, ठीक है, तेरह नहीं आपका 10 फरवरी को, ठीक है, और रिजल्ट इतने अच्छे नहीं है, 61 लाख का लॉस आया कंपनी को, फिर भी स्टॉक आपका अपर सर्किट में जा रहा है, तो कुछ ना कुछ तो रीज़न होगा। वो रीज़न आपको पता होना चाहिए कि जब इसके रिजल्ट आउट हुए 10 फरवरी को, गंदे रिजल्ट आए थे, 60 लाख का लॉस था, और 12-13 तारीख के आसपास इस स्टॉक में एक लोअर सर्किट लगा था, लेकिन अगले दिन ही वो सर्किट प्लस की तरफ हो गया, मतलब ऊपर की तरफ चले गया। वो एक साइन था कि इसमें आपके पंटर लोग और आपके ऑपरेटर लोग प्ले कर रहे हैं। और ऑब्वियस सी बात है यार, कोई स्टॉक अगर 33 रुपये से गिर के 15 पैसे, पैसे तक चले जाता है तो 15 वाली चीज़ आ, आज की डेट में आपकी कितना हो गई है, ऑलमोस्ट एक रुपये अस्सी पैसे। ऑलमोस्ट आपका पैसा दस गुना बीस, हाँ दस गुना बारह गुना हो चुका है, जिसने 15 पैसे 20 पैसे में बाई किया होगा। तो भाई मेरे हिसाब से ये ऑपरेटर प्ले होता है। तो यहाँ पर अभी आपको हाथ जलाने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको लगता है कि स्टॉक में कुछ वैल्यू नज़र आ रही है आपको तो आप कर सकते हो। वैसे मेरी सलाह इस प्राइस में एंट्री करने की बिल्कुल भी नहीं होगी, मतलब ना है तो ना है। अब जिन्होंने बाई किया 1.25 के आसपास, क्या प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए? जी हाँ, डेफिनेटली आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेनी चाहिए। लेकिन अगर आप रिस्क ले सकते हो, अगर रिस्क ले, ले सकते हो तो आप इसको होल्ड भी करके चल सकते हो, ठीक है। अगर ये 2 रुपये के आसपास रजिस्टेंस लेता है, उसके बाद थोड़ा नीचे आता है, उसके बाद उस, उसके बाद आप प्रॉफिट बुक कर सकते हो, या तो चाहो आप प्रॉफिट बुक कर लो, कोई टेंशन नहीं है, कर सकते हो वैसे प्रॉफिट बुक, ठीक है। अब मैं आपको लेके चलता हूँ इसके रिजल्ट की तरफ। आपको रिजल्ट एक बार दिखा देता हूँ goenka share के बारे में, इसका रिजल्ट कैसे रहे, ठीक है। और देख लो एक बार दोस्तों, मैंने goenka diamond ज्वेल्स लिमिटेड का सब कुछ खोला हुआ है, ठीक है। N S E B S E दोनों में लिस्टेड कंपनी जैसे बताया गया था आपको, ठीक है। मार्केट कैप इसका 53 करोड़ के आसपास का मार्केट कैप है। और जो बहुत सारे लोग कहते हैं सर आप झूठ बोलते हो कि 15 पैसे का लो नहीं लगाया इसने, तो दोस्तों देख सकते हो आपके सामने 15 पैसे का लो स्टॉक ने टच किया है, ठीक है। तसल्ली हो गई। अब आगे लेके चलता हूँ आपको उसके प्रॉफिट एंड लॉस की तरफ। दोस्तों मैंने स्क्रीन में क्वार्टरली रिजल्ट्स खोल रखे हैं, ठीक है। आपको दिसंबर 2020 के रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। सेल्स देख सकते हो दोस्तों कितनी कम सेल्स आई है इसकी, 92 लाख के आसपास, और पहले ये 2.2 करोड़ के आसपास थी, मतलब सेल्स में गिरावट देखने को मिली है। अगर बात करते हैं इसके प्रॉफिट की, तो दोस्तों देख सकते हो प्रॉफिट भी इसका ऑलमोस्ट लॉस ही आया है इसको साठ बासठ लाख के आसपास का, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया था 62 लाख उतना ही से लॉस आया है, ठीक है। और पहले इसको 53 लाख के आसपास का लॉस था, ठीक है। और कंपनी लगातार एक लॉस मेकिंग कंपनी है, लेकिन स्टॉक का प्राइस ऊपर जा रहा है। कुछ ना कुछ न्यूज़ होगी, वो न्यूज़ अंदर प्रमोटर को पता होगी और पंटर लोगों को पता होगी जो ऑपरेटर प्ले करते हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली अगर आप विचार कर रहे हो goenka share को बाय करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए, तो भाई मत करना। हाँ, 20 पैसे 25 पैसे बाय करना था तो कर लेते, उस समय थोड़ा सा पैसा लगा के भूल जाते, क्या पता ये penny stock आपको एक अच्छी रिटर्न दे देता, और देख रहे हो अभी दे भी रहा है, ठीक है। तो भाई डेफिनेटली स्टॉक से आप इसको अभी हाल फिलहाल के दिनों में इग्नोर ही करो, सबसे बेहतर रहेगा, ठीक है। अगर आप सोच रहे हो कि बहुत बड़ा अमाउंट लगाने की, तो बहुत बड़ा अमाउंट नहीं लगाना, छोटा सा अमाउंट अगर सोच रहे हो ना, छोटे से अमाउंट से गैम्बल कर सकते हो। छोटा अमाउंट आपको पता कितना होता है, बताने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। हॉट स्टॉक में क्या है देख लेते हैं। तो दोस्तों जैसे मैंने लिखा है goenka diamond share का टारगेट दस रुपये, तो मैं दस रुपये का टारगेट को क्यों बोल रहा हूँ, उसका दो तीन रीज़न है, ठीक है। कभी भी दोस्तों क्या होता है, कभी भी किसी स्टॉक में जब पंटर लोग घुस जाते हैं, ऑपरेटर लोग घुस जाते हैं, तो वो स्टॉक दो रुपये, वो स्टॉक अगर पंद्रह पैसे का भी होगा ना, वो पंद्रह पैसे से पंद्रह रुपये का भी हो सकता है, इस बात को ध्यान रख लो। एग्जाम्पल बहुत सारे, एक एग्जाम्पल दिखाता हूँ आपको, R R I L share price, ठीक है, आपको याद होना चाहिए। स्टॉक सत्तर पैसे से आपका ऑलमोस्ट कितना तक रुपये तक गया था, ऑलमोस्ट पंद्रह रुपये तक गया था। तो बात को समझो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि नहीं हो, कि ये होगा ही होगा, लेकिन ये हो भी सकता है, ठीक है। उसके एक और रीज़न बता देता हूँ कि क्यों हो सकता है, क्योंकि दोस्तों जो आपका goenka share है, एक तो एक तो है ये आपका डेट फ्री कंपनी है और अपनी बुक से काफ़ी सस्ते में ट्रेड कर रही है, ये दो रीज़न काफ़ी है। और तीसरा रीज़न दोस्तों ये है कि प्रमोटर की होल्डिंग ऑलमोस्ट फोर्टी फिफ्टी सेवन percent के आसपास है, मतलब बहुत अच्छी प्रमोटर की होल्डिंग है स्टॉक में, ठीक है। ये तीन रीज़न काफ़ी है स्टॉक को ऊपर चढ़ाने के लिए। और थोड़ी सी पीछे से न्यूज़ आ जाती है कि आपके जो मैनेजमेंट है ये निकालने वाले, ये करने वाले, अलाना करने वाले, फलाना करने वाले, तो उसके वजह से थोड़ी हाइप मिल जाती है स्टॉक को और आपके पंटर लोग एंट्री कर लेते हैं। अब ये पंटर लोग की डिसाइड करते हैं कि स्टॉक को कहाँ जाके उन्होंने रोकना है। मेरे हिसाब से भाई अगर आप चाहो, ठीक है, मैं तो साहब पर्सनली बता रहा हूँ, इस प्राइस में एंट्री मत करना भाई, सब साफ बता रहा हूँ, साफ वर्डों में। लेकिन मैंने जो होल्ड किया है एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास, ठीक है, मैं इसको होल्ड करने वाला हूँ स्टॉक को, ठीक है, क्योंकि मुझे देखो मेरी स्ट्रैटेजी है, मेरी खुद की रिसर्च है, तो मुझे पूरा बिलीव है कि स्टॉक जा सकता है दस रुपये तक। अब आपको बिलीव है या नहीं है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे अपना बिलीव है, मुझे पता है कि मैंने एक रुपये पच्चीस पैसे के आसपास कितना अमाउंट लगा रखा है, कितना मेरा रिस्क है, ठीक है, मेरा रिस्क एपेटाइट कितना है मुझे पता है, मैं कितनी लॉस ले सकता हूँ मुझे पता है, तो मुझे पता है कि मैंने वहाँ क्या लगा रखा है। तो आपको नहीं पता होगा, मुझे पता है, क्योंकि आप लोग कभी भी अपना रिस्क को देख के बाय सेल नहीं करते हो, आप आंखें बंद करके कुछ भी बाय सेल करने लग जाती हो, ठीक है। तो भाई इस वीडियो में भाई ये बोलना चाहूँगा, goenka diamond share penny stock under rupees five, तैंतीस रुपये चालीस पैसे से गिरकर पच्चीस पैसे रोज़ दो परसेंट धमाका हो रहा है, आपको पता है, ठीक है। तो नए बंदों के लिए ये सलाह रहेगी भाई स्टॉक से दूर रहो बिगनर के लिए, और अगर फ्रेश एंट्री करनी है बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपने नीचे बाय कर रखा है पंद्रह पैसे के आसपास, बीस पैसे के आसपास, एक रुपये तीस पैसे के आसपास, तो आप होल्ड कर सकते हो। अगर होल्ड कर सकते हो, अगर आप रिस्क ले सकते हो तो होल्ड करो, अगर रिस्क नहीं ले सकते तो स्टॉक को भूल जाओ, एग्जिट मार दो अभी के अभी। चलो भाई कुछ पसंद आया तो लाइक कर देना, ऐसे वीडियो आपके लिए बनाता हूँ तो आपको पता क्या करना है यार, वीडियो को शेयर करो यार, शेयर राइट अवे। शेयर कहाँ करोगे? ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सअप, जहाँ शेयर कर सकते हो वहाँ शेयर करो यार। आप वीडियो को शेयर नहीं करते हो तो मज़ा नहीं आता है वीडियो बनाने में, तो शेयर करो यार प्लीज़ यार। चलो बाय।